हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको रेड राइडिंग हुड ये 2011 की फैंटेसी, रोमैंस, मिस्ट्री मुवी एक्स्प्लेंड करने वाला हूँ इस मुवी में विचेस, वेरवुल्फ इस तरह के बहुत इंटरस्टिंग कंसेप्ट से है एक विलेज है, जो वेरवुल्फ से हंटेड है इसी विलेज में एक लड़की, एक लड़के से पयार करती है पर इसके फैमिली वाले नहीं मानने वाले गाव में जो वेरवुल्फ है, इसी वज़े से और भी कॉम्प्लेक्शन हो जाते है ये इस मूवी की स्टोरी लाइन है, तो चले इस मूवी को एक्स्प्लेंट करना स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है, और हम देख सकते हैं कि एक छोटा सा ब्यूटिफुल गाव है हमारी मेन कैरेक्टर जिसका नाम है वैलरी, उसका बच्पन हमें दिखता है वैलरी हमसे यह थी है कि जब मैं छोटी थी, तब काम करकर डायरेक्ली मुझे घर पर आने के लिए कहा जाता था इस गाव में वेरवुल्फ है जो आदमियों को खाता है वेरवुल्फ का ये मिनिंग है कि आदमी जो वुल्फ में बदल जाता है और उसके बाद वो हंड कर सकता है वुल्फ में कनवर्ट होने के बाद ये फिर से आदमी में भी कनवर्ट हो जाता है ये प्रोसेस मैनली फुल मून के नाइट पर ही होती है इनके गाओ पर वेरवुल्फ का खत्रा है तो सब को डर कर रहना पड़ता है वैलरी कहती है ये मुझ पर बहुत सारे रिस्टिक्शन्स थे पर अपने फ्रेंड पीटर से मिलने के लिए वो हमेशा जाया करती थी वैलरी और पीटर बच्पन से एक दूसरे के बहुत अच्छे फ्रेंड्स थे अब एक बड़े हो चुके है तो दोनों एक दूसरे के प्यार में है मुवी का हमारा टाइम ये एक मीड इवल टाइम है यानि कि ये टाइम पिरेड वो है जहां किंगडम सुआ कर देते अब हम देखते हैं कि वैलरी बड़ी हो चुकी है घर जोट बोलकर वो आज फिर से पिटर से मिलने के लिए आती है पिटर अब एक वूड कटर बन चुका है जब आज एक दूसरे से मिलते हैं तो पिटर कहता है क्या तुम्हारी शादी फिक्स हो चुकी है वैलरी को ये पता ही नहीं था उसकी शादी एक warrior से हुई है वैलरी की मदर हमेशा चाहती थी कि वैलरी की शादी एक reach परिवार में हो पिटर एक woodcutter है तो ये possible नहीं होने वाला वैलरी इस चीज़ से बहुत ही upset हो जाती है पिटर के अलवा किसी से भी वो शादी नहीं करना चाहती पिटर को कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो पिटर बोलता है कि अगर तुम सचुछ में मुझसे प्यार करती हो तो प्रूफ कर कर देखाओ वैलरी पुछती है कैसे मैं इसे प्रूफ कर सकती हो पिडर कहता है कि अगर तो मुझसे प्यार करती हो तो अभी के अभी हम यहाँ से भाग कर चले जाएंगे हम कहीं भी जा सकते हैं हम एक साथ हैं तो आगे का सब कुछ फिगर आउट कर लेंगे वैलरी भी इसके लिए मान जाती है यह दोनों गाव से बाहर आते हैं तभी इने वुल्फ की आवाज आती है बहुत सारे लोग गाव के बाहर गैदर हुए है कुछ ना कुछ तो बहुत बुरा हुआ है तो वैलरी यह देखने के लिए जाती है सब लोग वैलरी को सिंपताइज नजरे से देख रहे होते है वेरूल्फ गाव में आया था और वैलरी की सिस्टर को उसने मार दिया है वैलरी अपनी सिस्टर को देखकर बहुत रोती है सब फैमिली गैदर करकर सब अपना दुख बाटते है अपने कंडोलांस देने के लिए वह हैंडरी आता है वैलरी की शादी जिसके साथ होने वाली है यह वही हैंडरी है वैलरी की मदर उसे हैंडरी से बात करने के लिए कहती है पर वैलरी इसमें इंट्रेस्टेड नहीं है हैंरी के जाने के बाद वैलरी की मदर वैलरी को समझाती है वो कहती है जब मैंने तुम्हारे फादर से शादी की थी तब मैं उनसे पैर नहीं करती थी जैसा टाइम गुजरता गया वैसे मैं उनसे पैर करने लग गई उन्होंने मुझे दो बेटे आ दिये यह मेरे लिए बहुती बड़ा गिफ्ट था टाइम के साथ तुम भी उससे प्यार करना सीख लोगी वैलरी की सिस्टर्स की फ्रेंड उससे देखने के लिए आती है यहां में पता चलता है कि वैलरी की सिस्टर हैंडरी को पसंद करते थी वो वैलरी की बड़ी सिस्टर थी तो एक्च्वल में हैंडरी के साथ उसके शादी फिक्स होनी चाहिए थी ऐसा क्यों नहीं हुआ यहां में आगे पता चलेगा पीटर जब वैलरी से मिलने के लिए आता है तो वैलरी की मदर उसे बाहरी रोग लेती है वो कहती है कि मुझे पता है कि तुम यहां क्यों आये हो तुम एक वूड का डर हो और तुम कभी भी आच्छा नहीं कम अपाओगे मेरी बेटी को तुम खुश नहीं रख सकते पर सब लोग gather करते है और decide करते है यह इस बार इस वेरवल्फ को मार कराएंगे इसमें से एक आदमिये कहता है कि हमें सौलिमान का वेट करना चाहिए सौलिमान वो है जो वेरवल्फ और विचेस को मारता है इसका यही जौब है कोई भी मान दने और जाने के लिए रेडी होते है इन सब लोग के साथ पिटर भी जाने वाला है जब वैलरी को पता चलता है तो पिटर से वो मिलने के लिए आती है वो कहती है कि तुम careful रहो वैलरी की मदर ने पिटर को जो कहा था उस पर उसने seriously सोचा है वो भी चाता है कि Valerie खुश रहे वो भी उससे break up कर लेता है पिटर जो भी कहता है उस पर Valerie थोड़ा भी believe नहीं करती जाते वक्त Henry Valerie के पास आता है उसे वो एक bracelet देता है जो उसने special Valerie के लिए बनवाय था सब आदमी अब chaos में हंड करने के लिए निकल पड़ते है Valerie की फादर उनकी मदर से मिलते है मदर उनसे यह दिये कि अपने आपका तुम खयाल रखना इसके बाद Valerie भी अपनी grand mother से मिलने के लिए आती है Valerie को पता नहीं था कि उसकी sister Henry से पैर करती थी यह सब चल के रहा है उसे समझ में नहीं आता उसकी grand mother उसे console करती है और एक hood देती है एक बहुत ही beautiful red hood है वुल्फ को डुणने के लिए सब लोग chaos में जाते है इन chaos में दो रास्ते है Henry को लगता है कि सब लोग एक साथ रहने चाहिए पर Peter इस पर मानता नहीं सब लोग वहाँ पहुचते है और इस वुल्फ को मार देते है सब लोग village में आते है वुल्फ को मारने की कोशिश में celebrate करते है Henry की father की अभी अभी date हुई है तो Valerie उसे मिलने के लिए जाती है Henry बहुत ही घुसे में Valerie से कहता है कि मैंने वुल्फ को सूंग लिया था मैं बहुती डर चुका था इसलिए मैं कुछ करनी पाया मुझे मेरी father की help करनी चाहिए थी Henry कहता है कि please मुझे इस तरह से तुम मत देखो Valerie भी वहाँ से चली जाती है Valerie की mother को जब पता चलता है कि Henry के father मर चुके है तो बहुत रोती है Valerie अब अपनी mother को confront करती है यहां में पता चलता है कि एक्चुन में Valerie की mother Henry के father को पसंद करती थी उसने कहा था कि शादी से बहले किसी से वो प्यार करती थी वो Henry के father ही थे Valerie की sister की शादी वो Henry से नहीं करना चाती थी क्योंकि Valerie की mother की जब शादी हुई थी तो वो खुद pregnant थी इसका मादलब है Valerie की sister और Henry यह दोनों brother sister थे इसके बारे में किसी को भी पता नहीं था यह गलत होता इसलिए Valerie की शादी Henry से fix करा दी गई थी mother Valerie से promise ले थी है के बाद किसी को भी पता नहीं जलनी चाहिए अगले सीन में सॉलेमान यह हमें विलेज में आते होए दिखते है सॉलेमान एक वेरवुल्फ और वीच हंडर है सॉलेमान जब वहाँ पहुचते है तो विलेजर्स का हेड जिसका नाम है रिव उन्हें कहता है कि हमने अल्रेडी वुल्फ को मार दिया है सॉलेमान जब इसे देखते है तो कहते है कि यह तो तुम्हारे वेरवुल्फ है ही नहीं विलेजर्स इसे मानने के लिए रेडी नहीं है सॉलेमान फिर कहते हैं कि मेरे विलेज में भी एक वेरवुल्फ था उसने हमारे विलेज में किसी को मार दिया था मैं और मेरे फ्रेंड एक रात बहुत ड्रंक हो गए और हमने डिसाइड किया कि इस वुल्फ को मार कराएंगे हम वुल्फ का पीचा करते करते के उतक गए उसने मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स को मार दिया जब वो मुझे मारने के लिए तब मैंने उसका हाथ काट दिया वेरवुल्फ का हाथ लेकर मैं घर पर पहुचा तो मुझे मालूम पढ़ा कि मेरी वाइफ का हाथ भी तूट चुका है मैंने जब फिर से वेरवुल्फ का हाथ देखा तो हुमन हाथ में ओक कर्णवर्ट हो चुका था इसका मतलब है इसकी वाइफ ही वेरवुल्फ थी उसने फिर अपने वाइफ को मार डाला सॉलेमान फिर कहता है कि जब तुम वेरवुल्फ को मारते हो तो अपनी हुमन फॉर्म में वो आ जाता है और इस तरह की चीज यहां नहीं हुई है रीव यह सब मानने के लिए अभी भी रेडी नहीं है वो कहता है कि हमने वेरवुल्फ को मार दिया है और आज हम celebrate करेंगे सॉलेवान उसे समझाने के लिए कहता है कि आज से लेकर 2-3 दुनों तक Blood Moon है 13 सालों में जब सब planets align करते है तब एक ही बार ही होता है जब Blood Moon आता है तब ये werewolf बहुत ही dangerous होता है पर rear wave आनने के लिए ready नहीं है उसने plan किया है कि आज celebration होगा तो हो नहीं वाला है रात में celebration जब स्टार्ट होता है तो Valerie और Peter के बीच में एक चक्कर चल रहा है ये Henry को पता चलता है Henry और Peter के बीच में fight हो जाती है Valerie Peter से बात करती है वो गहती है जो भी तुम मुझे कह रहे थे ये सब जूट है ये मुझे मालूम है Peter कहता है कि तुमारी मदर सही है मैं तुमारे लिए सही नहीं हूँ Valerie कहती है मुझे पता है कि तुम मुझे बहुत पैर करते हो मुझे सिर्फ तुमारे साथ रहना है मुझे किसी भी चीज से फरक नहीं पड़ता इसके बाद ये दोने ये दूसरे को किस करते है Peter Valerie को एक रूम में लेकर जाता है ये दोने मेक आउट कर रहे थे तब Henry ये सब देख लेता है अचानक से Peter के फ्रेंड उसे बुला लेते है तो उसे जाना पड़ता है Valerie अब Peter के साथ है तो बहुत ही खोश है उसे में चले जाने वाला हूँ वो चाहता है कि Valerie भी उसके साथ चले Valerie उसे मना करती है तो वेरवुल्फ केता है कि अगर तुम मेरे साथ नहीं चलोगी तो पूरे विलेज को में मार दूँगा वो उसे उसके साथ चलने के लिए एक limited time देता है Valerie के साथ उसकी एक friend भी थी जो वेरवुल्फ को नहीं सुन पाए वुल्फ के जाने के बाद उसकी friend उससे यह ती है कि मुझे लगता है कि तुम एक वीच हो यूकि तुम वुल्फ को सुन सकती थी नेक्सिन में हम देखते है कि सब लोग को मालूम बढ़ चुका है कि सॉलेमान सही था सॉलेमान इस village का पूरा control ले लेता है कोई भी धर से बाहर ने निकले यह उनको advise करता है सॉलेमान का right hand एक soldier है जिसका brother वुल्फ के हमले में जक्मी हो गया था वो अभी भी जिन्दा है पर सॉलेमान केता है कि इसे जिन्दा रखना बहुत ही dangerous है यह अब कर्स्ट हो चुका है और उसको मार डालता है सॉलेमान के right hand को बहुत बुरा लगता है नेक्सिन में हम देखते है कि जब Peter वैलरी को लेने के लिए आता है तो वैलरी उसे मना कर देती है वोल्प ने उसे कहा है कि उसके साथ उसे आना है तो वो बहुत डर रही है वैलरी ने वेरवल्फ की आखे भी देखी थी जो प्रावनीश थी वो Peter के आखे चेक कर दिया पर वो ब्लैक है वैलरी अपने घर पर है उसके पास उसकी Grand Mother है Grand Mother Woods में अकेले ही रहती है इसी को कुछ भी पता नहीं है वो आख करती क्या है वैलरी अपने Grand Mother की आखे चेक करती है तो वो भी प्रावनीश ही है पार ब्लड मून की रेट लाइट है जो वेरवूल्स के लिए सही नहीं है वैलरी चेक करने के लिए खिड़कया खोलती है पर उसकी ग्रैंड मदर को कुछ भी नहीं होता यानि कि उसकी ग्रैंड मदर वेरवुल्फ नहीं है अब गाव मेंसे कोई भी वेरवुल्फ हो सकता है तो सॉलेमन सब लोग को चेक करता है वैलरी से मिलने के लिए हेंरी आता है हेंरी उसे कहता है मुझे तुमारे और पीटर के बारे में सब कुछ पता है जिस तरह से तुम पीटर को देखती हो उस तरह से मुझे तुम कभी भी देख नहीं पाओगी उनकी engagement वो तोड़ देता है इनके विरेज में एक abnormal सा लड़का था इसे magic भी अच्छा लगता है तो Solomon ये notice करता है Solomon को लगता है कि वेरवुल्फ कोन है इसे मालूम होगा उसे torture करने के लिए एक बड़े से iron element में डाल देता है नीजे से आग भी लगाता है जिससे वो अंदर से जलता रहे इस बेचार को कुछ भी मालूम नहीं था ये लड़का वेलरी के friend का ही ब्रदर था वेलरी की friend Solomon से मिलने के लिए आती है वो कहती है कि please मेरे ब्रदर को जाने दो इसके बदले में उसे वो कुछ पैसे भी देती है Solomon मानता नहीं तो कहती है कि मेरे पास एक secret है वेलरी ने वेरफुल से बात की थी ये चीज़ वो उसे बता देती है Solomon सब लोगों की फिर meeting लेता है यहां वेलरी को भी बुलाया जाता है वेलरी को confront करता है वेलरी भी सब कुछ सच इन्हें बता देती है वेलरी के थी है वेरफुल मुझे खरी लेकर जाना चारता है Solomon केता है कि अब सब कुछ तो सही हो चुका है वेलरी को sacrifice कर देंगे और सब को सही होगा उसे वो arrest कर लेता है और एक जगा भरबान कर रखता है पिटर और Henry एक दूसरे की दुश्मन है क्योंकि वो वेलरी से प्यार करते है दोनों मिलकर decide करते है कि उन्हें वेलरी को बचाना है वेलरी की grandmother उससे मिलने के लिए आती है वेलरी अपना protection कर सके इसलिए उसे एक चाको दे कर जाती है नेक सिन में हम देखते है कि Peter Valerie के father से मिलने की लिए आता है केता है कि मैं आपकी daughter से बहुत प्यार करता हूँ मैं उससे ही शादी करूँगा आपकी अगर blessing मिले तो अच्छा होगा पर नहीं भी मिली तो भी मैं उससे ही शादी करूँगा Valerie के father भी Peter को accept कर लेते है वैलरी को छुड़वाने वाला है यह प्लैन उसके फादर को भी बताता है नेक्सिन में हम देखते हैं ग्रैंड मदर हेंडरी से मिलने के लिए आती है हेंडरी ने वैलरी के साथ इंगेजमेंट तोड़ दी इसके लिए उसे थैंक्यू कहती है हेंडरी यहां कुछ अजीब नोटिस करता है उसने वेरवर्फ को स्मेल किया है यही स्मेल वैलरी की ग्रैंड मदर से भी उसे आ रही है वो ग्रैंड मदर को यहां से निकल जाने के लिए गयता है जब रात होती है तो पीटर और हेंडरी तोनों वैलरी को बचाने की कोशिश करते हैं पीटर कोशिश करते हुए पकड़ा जाता है वह सॉलेमान उसे बंद कर देता है वो बाहर निकलने की बहुत कोशिश करता है पर वो निकलनी पाता है हेंडरी वैलरी के पास बहुत जाता है, वैलरी के फादर भी हिल्प करते हैं, हेंडरी वैलरी को छुड़वा लेता है, सॉलेमन इन्हें नोटिस करता है, हेंडरी और सॉलेमन में फाइट होती है, और हेंडरी थोड़ा सा इंजोर होता है, तब हम देखते हैं कि फिर से और इस वेरवूल्फ के साथ । सालमोन के राइट हैंड के सऩाथ दोड़ दिया था तो राइट हैंड अव सोलेमान से पदला लेता है और उसे मार डालता है । य। एथरी जोपर से वेरप कर दिया और वो सस्पेक करती है कि जब भी वेरवुल्फ आता है तो पिटर वहाँ नहीं होता पिटर ही चाहता है कि वैलरी को लेकर कहीं दूर गाव में चला जाए वैलरी को लगता है कि पिटर ही वेरवुल्फ है वैलरी उसे दूर रहने के लिए कहती है पर पिटर उसके पास आता ह कि आपने ऐसा क्यों किया वैलरी नोटिस करती है कि उसके फादर के हाथ भी जले हुए है यानि कि उसके फादर ही वेरवुल्फ है उसके फादर भी इसके लिए डिनाय नहीं करते है वो अपने फादर को कंफरंट करती है तो फादर अब सब कुछ बताते हैं वो कहते हैं कि प साथ सीटी में यह में जाता था सिर्फ वेरवुल्फ की बेटी यह उसे सुन सकती है वैलरी की बड़ी सिस्टर से जब ऐस वेरवुल्फ उसके फादर ने बात करनी कोशिश की तो कुछ समझ नहीं पाई फादर को समझ में आ गया कि उसकी डॉटर नहीं है बुवे के फर्स मे कि हेंडरी ग्रैंड मदर से बात करता है और कहता है कि तुम उस वेरवुल्फ की तरह समेल करती हो ग्रैंड मदर पूरी लाइफ में उसे समेल के साथ रह रही थी उसे पता चल गया कि उसका ये बेटा वेरवुल्फ है अब ग्रैंड मदर सब को बता सकती है तो अपनी मदर को उसने मार डाला फादर वैलरी को फिर से समझाते हैं केते हैं कि हमारे पास गिफ्ट है जो मैं तुमें देना चाता हूँ तुम मेरे साथ चलो और बहुत ही अच्छे लाइफ हम जी सकते हैं वैलरी कहती है यह आपने जो भी सब किया है वो बहुत ही गलत किया है बहुत सारे में सॉलेमन ने विलेजर्स को एक स्टोरी सुनाई थी जिसमें उसने कहा था कि उसके वाइफ ही वेरवुल्फ थी उसके वाइफ का हाथ उसने अपने साथ लाया था ये हाथ वैलरी अपना प्रोटेक्शन करने के लिए उसके साथ लेकर आई थी वेरवुल्फ को एक मेरा जाता है। पिटर वैलरी को यह कहकर वहां से चलने लग जाता है। वैलरी फिर हमसे कहती है कि सब चीजे मैं अब अलग तरीके से देखनी लगरें। पीटर अब खूद वेर्वुल róż बन जाईगा और इससे उसे फरक पढ़ रहा वो Peter के पास जाकर उसे गले लगाती है इसके बाद यह दोनों इंटीमेट हो जाते हैं यह दोनों डिसाइड करते है कि वैलरी के फादर के बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए फादर की बोड़ी एक लेक में वो डाल देते है पीटर वैलरी से कहता है कि अब थोड़े दिनों के लिए मैं तुम से दूर रहूंगा वो वेरवुल्फ बनेगा तो किसी को भी उसे हर्ट नहीं करना है जब तब वो खुद को कंट्रोल करना सीख नहीं लेता तब तब वो दूर जाकर रहने वाला है इसके बाद पुरा विंटर बीच जाता है पर फिर भी वेरवुल्फ वापस नहीं आता वैलरी की ग्रैंड मदर हूट्स में रहती थी तो वही वैलरी रहने लग जाती है पीटर के जाने के बाद वो प्रेगनेंट थी और उसे अब बच्चा हो चुका है पीटर ने अपने आपको कंट्रोल करना सीख लिया है और पीटर एक रात वापस आ जाता है वैलरी गाव से दूर रहेगी यानि कि पीटर और उसके बारे में किसी को भी पता ना चले और किसी भी लाइफ को डेंजर ना हो ये दोने एक साथ रहेंगे और अपने बेटी को रेज करेंगे ये इस मूवी की समवाट हैपी एंडिंग हो चाती है अगर आपको आज का वीडियो अचा रहागा तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो फ्लीज इस चैनल को सब्स्राइब कर दीजे और बेन इन्रोगिशन आइकोन दाबनें मत भूलिये हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखें